आज जो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक ईजी सी और बहुत ही टेस्टी सी रेसिपी क्रिस्पी पोटैटो बॉल्स। तो ये मैं आपके साथ शेयर करूँगी, बहुत ही आसान है और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं और बहुत ही ज़्यादा जल्दी से बन जाते हैं। तो जिसके लिए लेंगे हम सबसे पहले आलू। तो ये मैंने दो आलू ले लिए थे बड़े बड़े साइज़ के थे और इन्हें अच्छे से ना बॉईल कर लिया था। बॉईल करने के बाद हमें इस तरीके से कद्दूकस इन्हें कर देना है, ठीक है। और हाथ से मैश नहीं करना है, कद्दूकस करना है। और इसी तरीके से मैंने दूसरा वाला भी आलू कद्दूकस कर लिया था, कुछ इस तरीके से हो जाएगा। और इसके बाद अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा कुटी हुई काली मिर्च और उसके बाद थोड़ा सा धनिया और ज़रा सा लहसुन बारीक चॉप किया हुआ और थोड़ा सा डालेंगे इसमें आधा चम्मच के करीब चिली फ्लेक्स और ऑर्गेनो डाल देंगे। और ये मैंने एक चम्मच भर के कॉर्नफ्लावर ले लिया था और एक चम्मच और कॉर्नफ्लावर ले लेंगे। और उसके बाद थोड़ा सा नमक डाल दिया था टेस्ट के अकॉर्डिंग और लाल मिर्च पाउडर भी। ये भी आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग ही कम ज़्यादा कर सकते हैं, अगर आपको स्पाइसी पसंद है तो आप ज़्यादा डाल दें। और इसके बाद अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद हम ये देख लेंगे कि इसकी बॉल बन रही है अच्छे से कि नहीं बन रही है। अगर ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट लगे आपको तो आप इसमें थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर और ऐड कर दें। तो ये मेरे दो चम्मच में अच्छे से बॉल बन गई थी, तो मुझे इसमें और ज़्यादा कॉर्नफ्लावर ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। तो बस हम ये सारी बॉल्स इस तरीके से बना लेंगे और इसे सूखे मैदे में लगा देंगे। और इसके बाद अब हम क्या करेंगे, मीडियम आंच में तेल गरम कर लेंगे। हाई टू मीडियम आंच में हम इसे अच्छे से पलट पलट के क्रिस्पी होने तक पकाएंगे। और हमें ध्यान रखना है कि ये जलनी नहीं चाहिए, इसे मीडियम आंच पे ही हो सके तो पकाएंगे ताकि अंदर तक पक जाए और उसका लाइट ब्राउन कलर आ जाए इस तरीके से। और अभी अच्छे से इनका कलर लाइट ब्राउन हो चुका था तो बस हम इन्हें निकाल लेंगे। तो ये हमारी बॉल्स बनके तैयार हो चुकी हैं और ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी थी। तो अगर ये आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें।